हे गाइस, welcome और welcome back to my YouTube channel. तो गाइस आज की video में हम देखने वाले हैं ukpsc के लिए उत्तराखंड G.K का प्रैक्टिस सेट, जिसमें कि उत्तराखंड की हिस्ट्री से आपसे 50 मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछे जाएंगे और आपको बताना है उनका सबका जवाब। देखते हैं आपको कितने क्वेश्चन इसमें से आते हैं और इससे पहले के 50 क्वेश्चन मैंने आपको कल की video में समझा दिए हैं, तो आप उनको भी एक बार सॉल्व कर लेना। अब देखते हैं आज का जो पहला क्वेश्चन है वो है कुमाऊं रेजिमेंट का मुख्यालय कब आगरा की जगह रानीखेत अल्मोड़ा में स्थानांतरित कर दिया गया। तो यही क्वेश्चन कल भी पूछा गया था कि कहाँ उसका मुख्यालय बनाया गया, तो उस वक्त था रानीखेत राइट आंसर। और अभी यहाँ पर से हमसे डेट पूछी है, तो डेट इसमें होगी मई 1948। और कुमाऊं रेजिमेंट के बारे में आपको ये पता होना चाहिए कि इसकी स्थापना कब हुई थी और इसका मुख्यालय जो इसमें बताया गया है वो, और इसका सन आपको पता होना चाहिए। तो फ्रेंड्स कुमाऊं रेजिमेंट की स्थापना 27 अक्टूबर को 1945 में की गई, 27 अक्टूबर 1945 में की गई और इसका मुख्यालय मई 1948 में आगरा से रानीखेत स्थानांतरित कर दिया गया। अब इसका आदर्श वाक्य जो है वो है पराक्रमे विजयते और युद्ध घोष है कालिका माता की जय। ठीक है, इतना आपको कुमाऊं रेजिमेंट के बारे में पता होना चाहिए। चलिए अब नेक्स्ट देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन हमारे पास है उत्तराखंड के निवासी विपिन चंद्र जोशी कब भारतीय थल सेना अध्यक्ष रहे थे? तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है 1993 से 1904 तक। ठीक है, यह है इसका राइट आंसर। अब देखो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है गढ़वाल राइफल्स के किस नायक को वर्ष 1914 में विक्टोरिया क्रॉस से सम्मानित किया गया? तो इसका राइट आंसर होगा दरबान सिंह नेगी को। तो ये पहले थे जिन्होंने जिन्हें 1914 में विक्टोरिया क्रॉस से सम्मानित किया गया था। अब है चौथी कुमाऊं रेजिमेंट के सोमनाथ शर्मा को कब मरणोपरांत परमवीर चक्र से सम्मानित किया गया? तो इसका राइट आंसर होगा 1947 में इनको परमवीर चक्र से सम्मानित किया गया। अब नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है टिप इन टॉप कहाँ स्थित है? तो सभी को पता होगा नैनीताल छावनी में क्या स्थित है टिप इन टॉप। और आपको अगर यहाँ पे छावनी दिख रही है तो आप पता होना चाहिए कि टोटल उत्तराखंड में कितनी छावनी है। तो कल की video में मैंने आपको बताया था कि उत्तराखंड में 9 छावनी है और 9 छावनी के आपको नाम पता होना चाहिए। देखिए 4 तो इसमें दी गई है, मसूरी छावनी, लैंसडाउन छावनी, रानीखेत, नैनीताल। इसके अलावा आपका देहरादून छावनी, अल्मोड़ा, लडौर, रुड़की, चकराता और लैंसडाउन, और एक है क्लेमन टाउन छावनी। ठीक है, तो ये छावनी आपको याद रखनी है इनके नाम। अब है वीर चंद्र सिंह गढ़वाली किस रेजिमेंट में थे? तो वीर चंद्र सिंह गढ़वाली किस रेजिमेंट में थे सभी को पता होगा, ये थे गढ़वाल रेजिमेंट में। Answer A, option number A इसका सही होगा।
अब है प्रतिष्ठित सैन्य शाखा बंगाल सैपर्स एवं माइनर्स का ग्रुप सेंटर स्थित है, तो ये है हरिद्वार में। हरिद्वार में क्या है? बंगाल सैपर्स एवं माइनर्स का ग्रुप सेंटर। अब नेक्स्ट क्वेश्चन भी इसी से पूछा गया है और हमें यहाँ पर बताना है कि कौन सा कथन इसमें से सही है। पहला कथन हमारे पास है, हरिद्वार जिले के रुड़की में Bengal engineering group and centre का मुख्यालय है, तो ये बिल्कुल सही है। अभी हमने पढ़ा कि Bengal engineering group and centre का मुख्यालय कहाँ है? हरिद्वार में है, और ये भी याद रखना कि हरिद्वार के रुड़की में है। सेकंड कथन हमारे पास है, बीईजी में सैनिकों और अधिकारियों को प्रशिक्षण दिया जाता है, तो ये बिल्कुल सही है। बीईजी में सैनिकों और अधिकारियों को क्या दिया जाता है? ट्रेनिंग दी जाती है। तो दोनों ही कथन हमारे पास सही हैं, तो ऑप्शन नंबर सी एक और दो दोनों ही सही हैं। अब है उत्तराखंड की सैन्य परंपरा का आविर्भाव कब से माना जाता है? तो ये माना जाता है 323 ईस्वी पूर्व से, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस बटालियन को तिथवाल क्षेत्र में वीरता प्रदर्शित करने के लिए एक महावीर चक्र और 18 वीर चक्र मिले हैं? तो तीसरी बटालियन को मिले हैं, ठीक है। तीसरी बटालियन को क्या मिले हैं? महावीर चक्र और 18 वीर चक्र मिले हैं। नेक्स्ट है, उत्तराखंड बहुउद्देशीय वित्त एवं विकास निगम की स्थापना कब हुई? तो ये हुई थी वर्ष 2001 में। अब देखिए 2001 में और क्या हुआ था? उत्तराखंड के लिए प्रतीक चिन्हों का निर्धारण हुआ था, ठीक है। अब है महिला सशक्तिकरण एवं बाल विकास विभाग ने प्रति आंगनबाड़ी केंद्र लाभार्थियों का मानक चौरासी से बढ़ाकर कितना कर दिया है? तो ये कर दिया है 103, चौरासी से बढ़ाकर 103 कर दिया गया है। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है, निम्न में से कौन सा लक्ष्य महिला सशक्तिकरण एवं बाल विकास विभाग द्वारा रखे गए लक्ष्यों में शामिल नहीं है? तो इनमें से कौन कौन लक्ष्य हैं? कुपोषण के लिए लक्ष्य है, बाल विकास के लिए कुपोषण तो होगा ही होगा, सेवा क्षेत्र भी है, आच्छादन भी है, लेकिन निर्वाचन नहीं है। निर्वाचन मतलब चुनाव करना, तो निर्वाचन नहीं है, ठीक है। अब है महिलाओं को तत्काल सुरक्षा प्रदान करने की दृष्टि से किन जिलों में शरणालय व प्रवेशालय की स्थापना की गई? तो फ्रेंड्स ये की गई देहरादून में, कोटद्वार पौड़ी में, नरेंद्र नगर जनपद टिहरी में, ठीक है। तो उपरोक्त सभी इसका राइट आंसर होगा। अब है अनैतिक व्यापार नियंत्रण अधिनियम 1956 के अधीन एक संरक्षण गृह संचालित है, तो वो है आपका अल्मोड़ा में, ठीक है। ऑप्शन ए यहाँ पे राइट होगा। अब है किशोर न्याय अधिनियम 2000 के अधीन किस आयु के किशोर किशोरियों को संरक्षण दिया गया? तो इसमें संरक्षण दिया गया है 10 से 18 वर्ष की आयु के बच्चों को, ठीक है, युवाओं को। अब है अल्पसंख्यक आयोग का गठन उत्तराखंड में कब हुआ?
तो अल्पसंख्यक आयोग का गठन उत्तराखंड में 27 मई 2003, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, 27 मई 2003 को अल्पसंख्यक आयोग का गठन किया गया। अब नेक्स्ट है, राज्य में अल्पसंख्यक आयोग ने किस तिथि से कार्य करना प्रारंभ किया? ठीक है, दो चीजें आपको ध्यान में रखनी है। उसका गठन 27 मई 2003 को हुआ, लेकिन उसने कार्य करना प्रारंभ कब किया? 29 सितंबर दो हज़ार तीन में। ठीक है, 29 सितंबर 2003 में उसने कार्य करना प्रारंभ किया। नेक्स्ट है, अल्पसंख्यक आयोग उत्तराखंड में अध्यक्ष कितने सदस्य हैं? ठीक है, इसमें सदस्यों की संख्या हमको बतानी है जो है 11। अब नेक्स्ट है, राज्य में हिंदू धर्म के बाद सर्वाधिक जनसंख्या किस धर्म की है? तो फ्रेंड्स, हिंदू धर्म के बाद तो उत्तराखंड में कौन सा धर्म आता है? मुस्लिम धर्म। तो मुस्लिम धर्म की संख्या हिंदू धर्म के जस्ट बाद है, इसका मतलब दूसरे नंबर पे है। तो राइट आंसर होगा मुस्लिम धर्म। ठीक है, ऑप्शन ए। उत्तराखंड अनुसूचित जाति एवं जनजाति आयोग का गठन कब किया गया? तो ये किया गया वर्ष 2003 में, अनुसूचित जाति और जनजाति आयोग का गठन। नेक्स्ट हमसे पूछा है कि अनुसूचित जाति और जनजाति में आयोग में कुल कितने सदस्य हैं और अध्यक्षों को मिलाकर हमको बताना है। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सिक्स। ठीक है, ऑप्शन सी सिक्स, सिक्स इसमें सदस्य हैं अध्यक्ष को मिलाकर। उत्तराखंड अनुसूचित जाति एवं अनुसूचित जनजाति आयोग के सदस्यों की कार्य अवधि बतानी है हमको, कितने साल के लिए काम करते हैं। तो ये करते हैं तीन वर्ष के लिए, तीन साल के लिए इनकी कार्य अवधि रखी गई है। अब है आपका क्वेश्चन, उत्तराखंड अल्पसंख्यक कल्याण तथा वक्फ विकास निगम की स्थापना कब की गई? तो ये की गई जनवरी 2005 में। ऑप्शन ए राइट आंसर होगा। अब हमको यहाँ पर सुमेलित करने हैं, मैचिंग करनी है। उत्तराखंड सेवा निधि जो कि उन्नीस सौ छियासी में हुई थी, बिल्कुल राइट आंसर है। अब है ग्रामीण एवं कृषि विकास समिति जो कि उन्नीस सौ पचानवे में हुई थी, ये भी बिल्कुल सही है। Society for motivational training action, तो ये 1986 में हुआ था, ये भी बिल्कुल ठीक है। अब लास्ट हमारा बचा है करुणा समाज सेवा संस्था जो कि उन्नीस सौ बयासी में हुई थी। तो इसका मतलब बिल्कुल सटीक यहाँ पे मैचिंग हुई है। तो यहाँ पर देखो फर्स्ट वाला जो होगा बिल्कुल ठीक होगा, क्योंकि यहाँ पे बिल्कुल सीधी सीधी मैचिंग की गई है। अब है श्री भुवनेश्वरी महिला आश्रम की स्थापना की थी। तो देखो श्री भुवनेश्वरी महिला आश्रम की स्थापना कहाँ हुई है? 1977 में टिहरी के अंजनी सैण में। ठीक है, अंजनी सैण मैं लिख देती हूँ यहाँ पे, अंजनी सैण में 1977 में टिहरी के अंजनी सैण में श्री भुवनेश्वरी महिला आश्रम की स्थापना हुई और ये किसने करी थी? स्वामी मन्मथ नाथ ने। ठीक है, कई वर्षों के जन आंदोलन के बाद इन्होंने टिहरी में 1977 को अंजनी सैण में श्री भुवनेश्वरी महिला आश्रम की स्थापना करी। याद रखना आप, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अब है Himalayan action and research centre, जिसको कि हॉर्क कहा जाता है, एच ए आर सी, ठीक है, हॉर्क कहा जाता है। इसकी स्थापना कब हुई? 1988 में हुई, वर्ष 1988 में हुई। और ये किसने की, ये हमसे पूछा जा सकता है, डॉक्टर महेंद्र सिंह कुंवर ने की थी, ठीक है, महेंद्र सिंह कुंवर ने इसकी स्थापना की थी वर्ष 1988 में हॉर्क की स्थापना। अब है हिम ज्योति फाउंडेशन सहायता देती है, तो हिम ज्योति फाउंडेशन से आपसे पूछा है कि ये इसका मुख्य विषय क्या है, तो इसका उद्देश्य है छात्र छात्राओं को क्या देना, स्कॉलरशिप देना। ऐसे छात्र छात्रा जो कि मेधावी हैं, ठीक है, मेधावी हैं तो उनको स्कॉलरशिप देना, उन, उनको अच्छे स्तर की पढ़ाई करवाना, शिक्षा देना। अब इसका जो हिम ज्योति फाउंडेशन देहरादून है, तो इसका आपका स्थापना हुई थी 2003 में। 2003 में इसकी स्थापना हुई थी और किसने की थी वो भी मैं आपको बता देती हूँ। ये की थी सुदर्शन अग्रवाल। अब बताइए सुदर्शन अग्रवाल कौन थे? अगर आपको पता है सुदर्शन अग्रवाल कौन थे तो आप अच्छी तरह पढ़ाई कर रहे हो, ठीक है, कमेंट में बताना कि सुदर्शन अग्रवाल कौन थे। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है better education through innovation. Better education through innovation, तो ये हो गया बेटी। बेटी फाउंडेशन की स्थापना कब की गई? ये की गई वर्ष 2000 में, ठीक है। उत्तराखंड की स्थापना जब हुई तब इसकी भी स्थापना हुई। अब है तपोभूमि नामक संस्था के संरक्षक है। तपोभूमि नामक संस्था के संरक्षण है कर्नल वी पी नवानी। नेक्स्ट है राज्य में स्वशक्ति योजना। अब हमें या, योजनाएं जितनी भी बन रही है उनको याद रखना है। तो यहाँ पर हमसे पूछा है कि स्वशक्ति योजना की शुरुआत हुई, तो ये हुई थी वर्ष 2002 में। नेक्स्ट योजना हमसे पूछी है स्वयं सिद्धा योजना। तो स्वयं सिद्धा योजना जो थी वो 2001 में प्रारंभ हुई। आप योजनाओं की लिस्ट बना लेना, ठीक है, या फिर मैं ही किसी दिन आपको एक योजनाओं का टॉपिक दे दूंगी जिसमें उत्तराखंड की जितनी भी योजनाएं हैं, चाहे वो करंट में है या फिर पहले की है, तो उनके विषय के साथ साथ उनके स्थापना में आप कब स्टार्ट हुई वो योजनाएं वो बता दूंगी, ठीक है। अब नेक्स्ट है निम्न में से किन जनपदों में महिला समाख्या योजना कार्यरत है। अभी तो ये महिला समाख्या आई थिंक बंद हो गई है, लेकिन पहले ये थी नैनीताल व उत्तरकाशी में, तो इन दो जिलों में ये शुरू की गई थी, हमारे नैनीताल और उत्तरकाशी जिले में शुरू की गई थी। अभी ये मुझे देखने को नहीं मिल रही है कहीं भी नैनीताल में, तो आई थिंक ये बंद हो चुकी है। अब नेक्स्ट देख लेते हैं, नेहरू युवा केंद्र कार्यरत है। तो नेहरू युवा केंद्र एक तो महिलाओं की सहायता हेतु, सबको शिक्षा व्यवस्था और स्वास्थ्य हेतु, स्वच्छ पेयजल और कुपोषण के लिए। तो ये सारे ही इसमें नेहरू युवा केंद्र के अंतर्गत इसलिए कार्यरत है तो ऑप्शन डी हमारा ठीक हो जाएगा, उपरोक्त सभी। अब है उत्तराखंड में सत्तर के दशक में किसने पहली बार सामाजिक कार्य को संगठित रूप देने का, देना शुरू किया गया था? ठीक है तो ये अभी मैंने आपको बताया कि कई वर्षों के जन आंदोलन के बाद स्वामी मन्मथ नाथ ने क्या किया था? 1977 में टिहरी के अंजनी सैन में श्री भुवनेश्वरी महिला आश्रम की स्थापना की थी और इन्होंने ही सबसे पहले सत्तर के दशक में सामाजिक कार्य को संगठित रूप देना शुरू कर दिया था। याद रखना आप इंपॉर्टेंट है स्वामी मन्मथनाथ। नेक्स्ट है, उत्तराखंड में स्थित धाम कौन सा है? इनमें से बताना है कौन सा स्थित है। तो बद्रीनाथ, केदारनाथ, यमुनोत्री, ये सभी ही उत्तराखंड के धाम है। ठीक है, बद्रीनाथ कहाँ है? चमोली में है। केदारनाथ कहाँ है? रुद्रप्रयाग में। यमुनोत्री कहाँ है? उत्तरकाशी में। और गंगोत्री भी उत्तरकाशी में। ये है उत्तराखंड के चारों धाम। अब है उत्तराखंड में स्थित हिमालय की सबसे चोट, ऊँची चोटी बतानी है। उत्तराखंड की बतानी है, ना कि भारत की। तो उत्तराखंड की कौन सी है? नंदा देवी। ठीक है, नंदा देवी। इसकी ऊंचाई कितनी है? आठ हजार, सॉरी, सात हजार, एक मिनट में यहाँ पे लिख दो, सात हजार आठ सौ सत्रह। ठीक है, इतनी मीटर इसकी ऊंचाई है, सात हजार आठ सौ सत्रह मीटर नंदा देवी पर्वत चोटी की ऊंचाई है। तो यह है सबसे ऊँची चोटी उत्तराखंड की। अब हमसे पूछा गया है रानी खेत का नामकरण किसके नाम से किया गया? तो आप सभी को पता ही होगा कि रानी पद्मावती के नाम से ही रानी खेत का नामकरण किया गया था। अब चंबा का नामकरण बताना है हमें किसके नाम से किया गया था, वो किया गया था चंपावती के नाम से। ठीक है, चंपावती के नाम से ये किया गया था। नेक्स्ट है देहरादून का खलंगा स्मारक किसकी वीरता का प्रतीक है? तो देहरादून का खलंगा जो स्मारक है वो बलभद्र थापा और जनरल गिलेस्पी दोनों की ही वीरता के लिए प्रसिद्ध है। तो ये दोनों ऑप्शन ठीक होंगे, ऑप्शन सी। अब है निम्न में से किसे विश्व धरोहर की सूची में रखा गया है? तो विश्व धरोहर की सूची में आप सभी को पता ही होगा नंदा देवी राष्ट्रीय उद्यान भी रखा गया है और फूलों की घाटी भी रखा गया है। तो ए और बी दोनों यहाँ पर सही होंगे। निम्न में से किसे गढ़वाल का भीष्म कहा जाता है? देखो गढ़वाल का भीष्म हमसे पूछा गया है, तो गढ़वाल का भीष्म कहा जाता है बैरिस्टर मुकुंदी लाल को। ठीक है, बैरिस्टर मुकुंदी लाल। अब इनका यहाँ पे हमें जन्म किस जिले में हुआ ये पूछा गया है। तो फ्रेंड्स इसमें इनका जन्म हुआ था चमोली जिले में। ठीक है, गढ़वाल मंडल के चमोली जिले में बैरिस्टर मुकुंदी लाल का जन्म हुआ था, जिनको क्या कहा जाता है? गढ़वाल का भीष्म कहा जाता है। अब हमसे पूछा गया है कि उत्तराखंड का गांधी किसे कहा जाता है? तो उत्तराखंड में जितने भी उपनाम से संबंधित व्यक्ति हैं जिनको कि उपनाम दिए गए हैं, ठीक है, जिनको उपाधियां दी गई है, तो उनकी लिस्ट आप याद रख लेना क्योंकि इंपॉर्टेंट है, पूछा जा सकता है, किसी का भी पूछा जा सकता है। जैसे कि यहाँ पे पूछा गया है उत्तराखंड का गांधी किसे कहा जाता है, तो उत्तराखंड का गांधी किसे कहा जाता है फ्रेंड्स? इंद्रमणि बडोनी को कहा जाता है। ठीक है, ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे राइट होगा। उत्तराखंड के किस महापुरुष का उपनाम पर्वत पुत्र है? देखो अब एक, एक और क्वेश्चन पूछ लिया गया है कि महापुरुष का उपनाम पर्वत पुत्र, तो पर्वत पुत्र किसे कहा जाता है?
हेमवती नंदन बहुगुणा, ऑप्शन बी, ठीक है। नेक्स्ट है विक्टोरिया क्रॉस विजेता दरबान सिंह नेगी, ठीक है, ये अभी हमसे पूछा गया था। तो विक्टोरिया क्रॉस विजेता है दरबान सिंह नेगी ने किस युद्ध में भाग लिया था? अब हमसे पूछ रहे किस युद्ध में भाग लिया था, तो अगर आपको पता होगा प्रथम विश्व युद्ध में इन्होंने भाग लिया था। तो चलिए अब नेक्स्ट है विक्टोरिया क्रॉस विजेता गब्बर सिंह नेगी का जन्म कहाँ हुआ था? गब्बर सिंह नेगी विक्टोरिया क्रॉस विजेता है गब्बर सिंह नेगी भी, तो इनका हमसे जन्म पूछा गया है, वो हुआ था टिहरी गढ़वाल में इनका जन्म हुआ था। पेशावर हत्याकांड, पेशावर हत्याकांड में किसने गोली चलाने से इनकार कर दिया था? तो फ्रेंड्स बहुत ही इजी इसका आंसर है, चंद्र सिंह गढ़वाली ने पेशावर हत्याकांड में गोली चलाने से मना कर दिया था। अब है डोला पालकी आंदोलन का नेतृत्व किसने किया था? तो जो डोला पालकी आंदोलन था उसमें दुल्हों से संबंधित था, ठीक है, तो ये था जयानंद भारती इनके नेतृत्व से, ठीक है। तो अब हमारे पास क्वेश्चन है तिलाड़ी जन आंदोलन कब हुआ था, ठीक है, तिलाड़ी कांड कब हुआ था? 1930 में हुआ था, आपको पता ही होगा। तो फ्रेंड्स ये हमारे 50 क्वेश्चन पूरे हो गए, लेकिन अभी यहाँ पे दो क्वेश्चन और एक्स्ट्रा हैं, तो इसको मैं भी आपको बता ही देती हूँ क्योंकि दो ही क्वेश्चन बचे हैं, आप देख ही लीजिए। सविनय अवज्ञा आंदोलन की समय शराबबंदी का नेतृत्व किसने किया था? तो देखो छवाण सिंह, नारायण दास महंत और गोपाल सिंह तीनों ने किया था, तो उपरोक्त सभी इसका राइट आंसर होगा। अब लास्ट देख लीजिए, आर्य समाज द्वारा उत्तराखंड में यज्ञोपवीत का वितरण कब किया गया? यज्ञोपवीत पता है आपको क्या होता है? जनेऊ होता है, ठीक है। आर्य समाज द्वारा उत्तराखंड में इसका वितरण किया गया था और ये किया गया था 1920 के बाद, ठीक है। ये हो गए आपके लगभग 52 क्वेश्चन हो गए यहाँ पर उत्तराखंड G.K से। मोस्ट इंपॉर्टेंट है, काफी इजी है। ukpsc इन्हीं क्वेश्चन में से आपका पाँच छह क्वेश्चन दे सकता है, क्योंकि वो इजी क्वेश्चन देता है, इसलिए हिस्ट्री से भी वो इस तरह के क्वेश्चन बना के दे सकता है, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट आपके लिए ये सब हो जाता है। आप क्या करना है आपको, जितने भी आपने अभी मैंने आपको योजनाएं बताई, तो योजनाओं वाली लिस्ट आप सबसे पहले पढ़ लेना, और उसके साथ साथ जितने भी व्यक्तियों को उपाधि मिली है, ठीक है, योजनाएं प्लस उपाधियां मिली हैं, उनकी आप लिस्ट बना के याद कर लेना। और आंदोलनों से भी काफ़ी क्वेश्चन बन जाते हैं कि कौन सा आंदोलन कब हुआ था, ठीक है, ये इनके सन पूछे जाते हैं, आंदोलनों के सन पूछे जाते हैं। और साथ ही साथ कुमाऊं रेजिमेंट और गढ़वाल रेजिमेंट, ठीक है, कुमाऊं रेजिमेंट और गढ़वाल रेजिमेंट दोनों अच्छी तरह याद रख लेना। हाँ, इसमें एक कुमाऊं परिषद से कोई क्वेश्चन नहीं दिया था, तो कुमाऊं परिषद भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, उसको भी आपको पढ़ना ही पढ़ना है, ठीक है। तो इस तरह से आप पढ़ते रहिए और ऑल द बेस्ट आपको सभी एग्जाम्स के लिए। इसी तरह से आपके लिए प्रैक्टिस सेट में लाते रहूँगी। अभी मैंने ये थोड़ा ईजी प्रैक्टिस सेट आपको दिखाया है, इसके बाद आपको देखने को मिलेगा थोड़ा टफ, क्योंकि आपका लेवल बढ़ना चाहिए, ठीक है। तो फ्रेंड्स आई होप आपको ये video बहुत अच्छी लगी होगी और आपको video हेल्पफुल लगी तो video को लाइक और चैनल को SUBSCRIBE जरूर करना।